Hello friends, welcome to Shikha's garden. मैं आ गई हूँ सुबह सुबह गार्डन पे और देखिए डोरमेंसी के बाद आज एक और वैरायटी है जो पहली बार खिली है, ये है हसाबदीन। आ, पहला ब्लूम है, जैसा मैं हमेशा बोलती हूँ कि पहले ब्लूम जो होते हैं वो शुरुआत के कुछ ब्लूम इमेच्योर होते हैं, बाद में और डार्क होते हैं। तो देखिए इसका पहला ही फूल कितना खूबसूरत है, कितने पेटल काउंट्स हैं। साइड ये सेंटर पार्ट देखिए आप, इसका शेड ऐसा लगता है जैसे कोई डिवाइन लाइट जो है ना वो बीच में से निकल रही है। और देखिए बर्ड्स जो हैं वो अभी एक के बाद एक क्यू में लगी हुई हैं। बहुत खूबसूरत वैरायटी है ये। इसका एक ट्यूबर मेरे पास अवेलेबल है, लेकिन ये एक्सपेंसिव वैरायटी है। अगर कोई लेना चाहे तो अपने कलेक्शन में ऐड कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल इसको मेरे, मेरे पास एक प्लांट है और चलिए आपको दिखाती हूँ कुछ और प्लांट। ये देखिए एक नया हार्डी वैरायटी है, ये भी आज पहला फ्लावर खिला है, ये भी खिलना स्टार्ट हो गए हैं। इसका नाम है बुआ रापी। बुआ मतलब थाई लैंग्वेज में फ्लावर को शायद बुआ बोलते हैं, तो इसका नाम है बुआ रापी। बहुत ही खूबसूरत ये फ्लावर है। देखिए इसके पेटल जो हैं वो कितना खूबसूरत सा पिंक है ये। इसकी एक और बर्ड यहाँ पे आ गई है। तो ये है हमारा बुआ रापी, बहुत खूबसूरत सा फ्लावर। और बहुत सारे और फ्लावर खिले हैं गार्डन में, मैं दिखाती हूँ आपको। ये है करता है, मैं आपको स्क्रीन पे इसके फ्लावर के पिक्चर्स दिखाती हूँ। ये बहुत ही खूबसूरत सा येलो फ्लावर है। जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ मुझे येलो फ्लावर्स बहुत पसंद हैं, तो ये भी मेरा वन ऑफ the favourite है। और इसमें देखिए बर्ड्स कितनी सारी आ रही हैं। तो ये है सेंट लुइस गोल्ड।
और पिक्चर्स में आप देखिए इसके मल्टीपल ब्लूम्स। छोटे पॉट में भी ये वैरायटी बहुत अच्छे से चलती है और बहुत ही खूबसूरती से खिलती है। एक साथ जब खिलती है तो ढेर एक बार में छः, सात, आठ और कभी-कभी उससे भी ज़्यादा फ्लावर देखने को मिलते हैं।
और ये देखिए, ये देखिए ये पान पानियावी है। मैंने आप लोगों को इसका कुछ दिन पहले पहला फ्लावर दिखाया था, ये स्पेंट हो गया है। तो ये जो सेकंड फ्लावर निकला है ये साइज़ में उससे काफ़ी बड़ा है और मैं सामने से देख पा रही हूँ इसलिए मैं, मैं डिफरेंस बता सकती हूँ कि ये जो है कॉर्नर से इसके, इसका जो कलर जो है वो पहले वाले फ्लावर से ज़्यादा डार्क निकला है। उधर पीछे आप देखेंगे तो ये रत्सामी चैन है, ये है येलो कोराकोट और इधर ये है गैलेक्सी। और जो बीच-बीच में मैंने अरेंजमेंट यहाँ पर रखा हुआ है, ये देखिए ये गैलेक्सी है। बीच-बीच में जो अरेंजमेंट मैंने यहाँ पे पेटूनिया सेट किया हुआ है, तो ये पेटूनिया भी सीड से जो इधर-उधर निकले थे उनको मैंने लगा दिया था। देखिए इनमें भी मुझे रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट हो गया है, ये खिलने लगे हैं। तो ये कैसा व्यू क्रिएट करेंगे बीच में नॉन एक्वाटिक और इधर साइड में जो है वे मेरे वाटर लिलीज़। और ये धीरे-धीरे पोर्टुलाका और पर्सलिन जो है वो भी खिलना स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए इनमें भी धीरे-धीरे, कल इनमें पानी नहीं दे पाई थी मैं, आज मैं इन सबको पानी दूँगी। ये कुछ डिफरेंट सा शेड है और इस बार एक और शेड है जो मेरे गार्डन में काफ़ी डिफरेंट सा है, मैं वो आप लोगों को दिखाती हूँ।
ये वाली वैरायटी, ये मुझे कुछ अलग सी ही लगी। ये पिंक में ऑरेंज की लाइनिंग है और काफ़ी खूबसूरत सी वैरायटी है ये, इसकी और कटिंग्स में लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स, ये था आज का मेरा वीडियो। वाटर लिलीज़ अब एक एक करके खिलना स्टार्ट हो गए हैं। इधर गार्डन में गजानिया भी काफ़ी खिल रहे हैं। ये देखिए, ये मेरा गजानिया कितना खूबसूरत सा, ये मैं आपको पॉट ऐसे करके दिखाती हूँ। देखिए कितना खूबसूरत सा मेरा गजानिया, काफ़ी इन्होंने कलर ऐड करके रखा है समर में। पीछे ये और ये गेंदा मैरीगोल्ड, हमारे देसी भाषा में हम इसको लड्डू गेंदा बोलते हैं। शायद ये इनका है या क्या, मुझे एग्जैक्टली इस वैरायटी का नाम याद नहीं, बट बहुत खूबसूरत है। ये गजानिया का एक और शेड, और जरबेरा तो खिल ही रहे हैं। तो ये देखिए, बहुत अच्छा लगता है यहाँ आके सुबह सुबह, और धूप तो सुबह ही काफ़ी तेज़ हो गई है। आ, ये देखिए, ये हिबिस्कस है मेरा, इधर एक और, आज काफ़ी हिबिस्कस, ये मेरे पूजा की थाल में भी हिबिस्कस ही हिबिस्कस हैं आज। तो बहुत अच्छा लग रहा है गार्डन में आके। I hope मैं सामने सामने मुझे ऐसा लगता है काश मैं सामने से आप लोगों को दिखा पाती। ऐसे कैमरे में तो उतने अच्छे से ब्यूटी पता नहीं चल पाती है, बट लाइन से उस रो में वाटर लिलीज़ खिले हुए हैं। और इस रो में का देर से प्लांट किया था, तो यहाँ पर अभी बर्ड्स फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ है। यहाँ पर इस रो में ये पहला हसाबदीन जो है वो खिला है। बहुत खूबसूरत लगता है ये नज़ारा। और अब तो आप लोगों ने भी वाटर प्लांट्स लगाना स्टार्ट कर दिया है, तो मुझे उम्मीद है कि कुछ महीनों में आपके गार्डन में भी खिलना स्टार्ट हो जाएंगे। अब लोटस में भी बर्ड्स आना स्टार्ट हो गया है, बहुत जल्दी उसके भी फ्लावर्स मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और कल का जो मेरा वीडियो था उस पर आप लोगों ने जो रिस्पॉन्स दिया मुझे बहुत अच्छा लगा। हमारे दो विनर जो हैं वो भी डिक्लेयर हो गए। जब उनको मैं पार्सल भेजूँगी तब आप लोगों के साथ फिर शेयर करूँगी। और बने रहिए इसी तरह Shikha's Garden में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस को लाइक और शेयर कर लीजिए, कमेंट करते रहे करिए ताकि मुझे ये पता चले कि आप लोग और क्या देखना चाहते हैं और मैं वीडियो बनाती रहूँ। Thank you so much, bye bye, take care.